जैसा कि आप पहले ही थंबनेल में देख चुके हैं, आइए बिना समय बर्बाद किए सीधे विषय पर आते हैं। mehbooba mehbooba गाना बनने के पीछे एक बेहद दिलचस्प कहानी है। ये गाना ब्लॉकबस्टर मूवी शोले के सबसे हिट गानों में से एक था। नमस्कार दोस्तों, Janta Talkies में आपका स्वागत है। शोले आज तक हिंदी सिनेमा की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक है और यह फिल्म ramesh sippy का मास्टरपीस था, जिन्होंने शोले के निर्माण के साथ हिंदी फिल्म उद्योग को एक अलग स्तर पर ले गए। इंपैक्टफुल डायलॉग्स,
तू आता है बाहर या मार दूं गोली तेरे जोड़ीदार को।
stunning action scenes, background music,
गुलशन में गुल खिलते हैं, जब सहरा में मिलते हैं, गुलशन में।
संपादन और गाने सभी उम्मीद से ऊपर थे। RD Burman ने शोले के संगीत के साथ शानदार काम किया था और हम सभी Kishore Kumar, मन्ना डे, लता मंगेशकर और भूपिंदर सिंह जैसे गायकों को धन्यवाद देते हैं, जिनकी आवाज ने फिल्म के गीतों को सदा के लिए अमर बना दिया। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर भूपिंदर सिंह शोले का हिस्सा कैसे बन गए। साथ बने रहें दोस्तों, हम इसे वीडियो में बोनस के रूप में साझा करेंगे। फिल्म में टोटल सात गाने थे, जिनमें ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे का दुखद संस्करण भी शामिल था। अधिकतम मेल वॉइस Kishore Kumar की थी और इस फिल्म में RD Burman द्वारा गाया गया केवल एक ही गाना था। इस एपिसोड के मुद्दे पर आते हैं कि फिल्म के निर्देशक ने Kishore Kumar के बजाय पंचमदा को यह गाना गाने के लिए क्यों दिया। Kishore Kumar को यह गाना गाना था, जो उस समय फिल्म उद्योग में सबसे बड़ी सेंसेशन थे। सूत्रों के मुताबिक फिल्म के बाकी गानों की तरह यह गाना भी Kishore Kumar को ही गाना था, लेकिन अचानक किसी समस्या के कारण पंचमदा को गाने का फाइनल वर्जन रिकॉर्ड करना पड़ा और बाकी इतिहास है दोस्तों। यह उस समय की बात है जब शोले की शूटिंग चल रही थी। पूरी यूनिट का शेड्यूल टाइट था और हर किसी को अपना काम खत्म करने के लिए समय पर पहुंचना होता था। एक शाम RD Burman ने mehbooba mehbooba गाने का स्क्रैच वर्जन रिकॉर्ड किया और घर लौट आए, क्योंकि किशोर दा को इस गाने की फाइनल रिकॉर्डिंग करनी थी। जब पंचम दा घर लौटे तो उन्होंने अपने मामा निर्मल कुमार दासगुप्ता को अपने घर में पाया, जो उनसे मिलने के लिए कलकत्ता से मुंबई आए थे। पंचम दा का अपने मामा जी से बहुत गहरा रिश्ता था। कुछ कैजुअल डिस्कशंस के बाद जब उनके मामा जी ने उनसे उनकी फिल्मों के बारे में पूछा तो पंचम दा ने अपने मामा जी को बताया कि वे एक मल्टी स्टारर film sholay की शूटिंग कर रहे थे, जो रिलीज होने पर एक बड़ी हिट होगी। और फिर RD Burman ने mehbooba mehbooba गाने का डमी वर्जन उनके मामा जी को बजा के सुनाया और उन्हें बताया कि यह गाना जल्द ही Kishore Kumar द्वारा रिकॉर्ड किया जाएगा।
मामा जी गाने को ध्यान से सुने, मुस्कुराए और पंचमदा से कहा, तुम इस गाने को अपनी आवाज में रिकॉर्ड क्यों नहीं करते? तुमने इस गाने को बहुत शानदार तरीके से गाया है। RD Burman ने मुस्कुराते हुए कहा, यह गाना Kishore Kumar के लिए है और देखिए वो इस गाने से क्या जादू बिखेरेंगे। और बात वहीं खत्म हो गई। कुछ दिनों बाद RD Burman Mehbooba Mehbooba गाने की आखिरी रिकॉर्डिंग के लिए स्टूडियो गए तो उन्होंने देखा कि ramesh sippy समेत पूरी यूनिट किशोरदा का इंतजार कर रही थी। उन्होंने भी कुछ घंटों तक इंतजार किया, लेकिन कुछ अज्ञात कारणों से किशोरदा नहीं आए। ये उन दिनों की बात है दोस्तों, जब फेसबुक या मोबाइल फोन के बारे में कोई जानता नहीं था। वे किसी भी तरह किशोरदा से संपर्क नहीं कर पा रहे थे। पूरी यूनिट बेसब्री से इंतजार कर रही थी, जिसे पंचमदा ने महसूस किया। माहौल को आसान बनाने के लिए पंचमदा ने सभी से संगीत वाद्य यंत्रों के साथ गाने की रिहर्सल करने का अनुरोध किया, ताकि जब किशोरदा आए तो सभी तेजी से रिकॉर्डिंग पूरी करने के लिए तैयार हों। दरअसल पंचमदा इस बात को अच्छी तरह से समझ रहे थे कि अगर एक दिन के लिए रिकॉर्डिंग रद्द हो गई तो प्रोडक्शन को नुकसान होगा और दोष पंचमदा के कंधों पर आ सकता है, क्योंकि वह फिल्म के संगीत निर्देशक थे। इसलिए उन्होंने सभी को असेंबल किया रिकॉर्डिंग रूम में और गाने की रिहर्सल शुरू कर दी। जब उन्होंने गाने की एक दो बार रिहर्सल पूरी की ही थी कि अचानक पंचमदा ने देखा कि ramesh sippy उनकी ओर काफी उत्साह से देख रहे हैं। इससे पहले कि पंचमदा एक भी शब्द बोल पाते, सिप्पी जी ने मंच पर ही घोषणा कर दी कि यह गाना पंचम ही गाएंगे। उनका वॉइस मॉड्यूलेशन गाने की सिचुएशन से काफी मेल खाता है। पंचमदा इससे पहले कि कुछ बोल पाते, सिप्पी जी ने आगे कहा, देखो पंचम, ये गाना फिल्म के हीरो के लिए नहीं है, ये जलाल आगा के लिए है, जिनका एक कैमियो रोल है। आपकी आवाज इस गाने में बहुत प्रभावशाली लग रही है और अभिनेता के साथ काफी अच्छे से जुड़ेंगे। ramesh sippy ने पंचम दा के पिछले दो गानों को याद करके उनका आत्मविश्वास बढ़ाया, जो पंचम दा की आवाज की ताकत के कारण जबरदस्त हिट हुए थे। पहला गाना था Piya tu ab to aaja, फिल्म कारवां का, जहां पंचम दा की एकमात्र लाइन ने गाने को सुपरहिट बना दिया था, और दूसरा था अपना देश का Duniya main logo ko धोखा कभी हो जाता है। ramesh sippy ने पंचम को फाइनल रिकॉर्डिंग के लिए जाने के लिए जोर दिया और उनसे एक सुनहरी पंक्ति कही, देखो पंचम, अगर शोले हिट हुई तो तुम देख लेना, तुम्हारा गाना Mehbooba Mehbooba सुपरहिट हो जाएगा और हिंदी सिनेमा के इतिहास में एक प्रतिष्ठित गाना बनकर रहेगा। और दोस्तों, पंचम का जादू कुछ यूं छाया। फिल्म रिलीज होने के बाद Mehbooba Mehbooba हिंदी सिनेमा के इतिहास में अब तक के सबसे ब्लॉकबस्टर गानों में से एक बन गई। बाद में जब Kishore Kumar को इस घटना के बारे में पता चला तो उन्होंने वह गाना सुना जो RD Burman ने रिकॉर्ड किया था, और Kishore Kumar ने भी RD Burman की उनके शानदार काम के लिए सराहना की। लोग कहते हैं दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, हम कहते हैं गाने गाने पर लिखा है गाने वाले का नाम।
दोस्तों, कृपया कमेंट करके बताएं, अगर यह गाना किशोर दा ने गाया होता तो यह गाना और भी अच्छा होता, या इस गाने में पंचम दा की आवाज बिल्कुल परफेक्ट थी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आज की जानकारी पर कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। हिंदी सिनेमा के रेट्रो अपडेट्स और जानकारी के लिए Janta Talkies को सब्सक्राइब करें। वीडियो खत्म करने से पहले हम बताना चाहेंगे कि शोले में एक्चुअली आठ गाने थे। Kishore Kumar, मन्ना डे और भूपिंदर सिंह द्वारा गाया गया एक कव्वाली गाना फिल्म की लंबाई के कारण फिल्म में शामिल नहीं किया गया था। इस गाने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। गाना है चांद सा कोई चेहरा।
अर्ज किया है, हाय के चांद सा कोई चेहरा, जाम पीकर शराबी न गिर जाए तो मकशी का मजा नहीं आता।
इरशाद।
दोस्तों, जल्द ही आपसे एक और दिलचस्प एपिसोड के साथ मुलाकात होगी। तब तक खुश रहें और Janta Talkies को सपोर्ट करते रहें।
Mehbooba mehbooba mehbooba.